Hello, welcome to VUSport. मैं हूं Peeyush Sharma और आज हम फिर से प्रीव्यू करने वाले हैं saurashtra premier league के सेकंड गेम का। और अगर आप फैंटेसी खेल रहे हैं और आपको मैच देखना है तो एक्सक्लूसिवली स्ट्रीम हो रहा है VUSport पे, तो मैच देखने के लिए आ जाओ फटाफट। तो प्रीव्यू पे चलते हैं और कल की तरह हम दोनों टीम्स के की प्लेयर्स को डिस्कस करेंगे। डेटा नंबर्स वैसे हम बहुत डिस्कस करते हैं इस शो में, स्पेशली VUSport scouts में, लेकिन जैसा हमने कल बात की बहुत ज़्यादा रिलेवेंट है नहीं, और अगर आप डेटा के बेसिस पर सिलेक्ट करेंगे तो शायद थोड़ा मुश्किल हो जाए सिलेक्शन। तो की प्लेयर्स डिस्कस करने वाले हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। होपफुली कल का प्रीव्यू आपकी मदद किया होगा जीतने में, और नहीं किया होगा तो आज वाला जरूर कर देगा। तो चलते हैं Halar Heroes पे। एक अच्छा बैलेंस स्क्वाड है, कुछ अच्छे की प्लेयर्स हैं, अच्छे ऑलराउंडर्स हैं। तो की प्लेयर्स की बात करते हैं, ये ओवरऑल स्क्वाड आपके सामने है। की प्लेयर्स हम इंडिविजुअली डिस्कस करेंगे। जो कैप्टन है इनके अर्पित वसावड़ा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बहुत एक्सपीरियंस्ड है, सौराष्ट्र के लिए सालों से खेल रहे हैं, एक अच्छी कैप्टनसी चॉइस भी है। वसावड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, आप टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, मिडिल ऑर्डर में भी करते हैं, तो देखना होगा कहाँ बैटिंग करेंगे। नंबर चार पाँच मैक्सिमम, इससे नीचे नहीं करेंगे। फैंटेसी वैल्यू मैसिवली बढ़ जाती है अगर बॉलिंग करते हैं तो। वैसे part time left arm spinner है, लेकिन अगर बॉलिंग करे तो विकेट टेकिंग बॉलर हैं, क्योंकि पार्ट टाइमर है, इन्हें मारने जाते हैं बैट्समैन और विकेट्स मिलते हैं। तो टीम में तो ज़रूर आपके होने चाहिए और सिलेक्शन में आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा है, तो मस्ट पिक है। दूसरे हैं Dharmendra Jadeja, again left arm spinner हैं, काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं, सारे फॉर्मेट्स खेलते हैं। वैसे आ, वैसे रेड बॉल ज़्यादा खेलते हैं और रेड बॉल में इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन वाइट बॉल में भी एक बहुत ही अच्छी चॉइस है और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। ऑफ कोर्स आप एज अ बॉलर ही कंसिडर करें, लेकिन बोनस पॉइंट्स मिल जाएंगे अगर बैटिंग से कुछ रन कर दिए तो बहुत ही अच्छी चॉइस है, मस्ट पिक रहेंगे। उसके बाद है पार्थ चौहान, ऑलराउंड वैल्यू है, राइट आर्म मीडियम, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, दोनों तरफ से वैल्यू है। मैक्सिमम पाँच छः पे आपको बैटिंग करते हुए देखेंगे और कुछ ओवर्स करेंगे। टीम में ज़रूर होने चाहिए। सिलेक्शन काफ़ी कम है फिलहाल, पार्थ चौहान का सिलेक्शन है चार परसेंट, लेकिन जो वैल्यू ऑफर करते हैं टीम में ज़रूर होने चाहिए आपकी। आ, उसके बाद में आपके पास सुनील यादव जो कि लेग स्पिनर है। लास्ट सीजन अगर आपने देखा हो ट्वेंटी नाइनटीन में हुआ था, सात विकेट लेके गए थे उसमें, और लेग स्पिनर्स हमने देखा टी ट्वेंटीज़ में बहुत विकेट्स लेके जाते हैं। रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा cricket नहीं खेला है, बट स्टिल एक अच्छी चॉइस है, सिलेक्शन काफ़ी है। किशन परमार पूरे चांसेस हैं ओपनिंग करेंगे और टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं। बैटिंग सेक्शन में अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा ऑप्शंस है नहीं, क्वालिटी ऑप्शन, तो किशन परमार एक ऑटोमेटिक बन जाते हैं आपके लिए, अच्छी चॉइस रहेंगे और ज़रूर टीम में रख सकते हैं। उसके बाद है स्नेल पटेल जो कि बहुत ही अच्छे बैट्समैन है, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, तो ऑलराउंड वैल्यू है। अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं और विकेट कीपिंग करते हैं तो अच्छी कैप्टनसी चॉइस भी है, कंसिस्टेंट बैट्समैन है। उसके बाद है प्रणव नंदा जो कि राइट आर्म मीडियम, पूरे चार ओवर्स अपना कोटा कंप्लीट करते हैं और कुछ ओवर्स, एक ओवर आप डेथ में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। रिसेंट फॉर्म अच्छी रही है, लास्ट सीजन भी डिसेंट था, एक अच्छी चॉइस है। उसके बाद है कुलदीप शर्मा जो कि एक्टिवली बहुत ज़्यादा अभी फिलहाल नहीं खेल रहे हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म नहीं है। लास्ट सीजन अच्छा गया था और कुछ बड़ी हिट्स लगा लेते हैं, नंबर छः सात पे आके बैटिंग कर सकते हैं, बैटिंग नहीं कर सकते बट कुछ रन कर सकते हैं। तो लेफ्ट आर्म पेस करते हैं और इसके अलावा कुछ रन आप उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं रही है। तो चलते हैं दूसरी टीम पे जो कि है kutch warriors. अगेन एक अच्छा स्क्वाड है, ऑलराउंड स्क्वाड लग रहा है। ऑलराउंडर्स यहाँ भी काफ़ी हैं और कुछ थोड़े बिट्स एंड पीसेस क्रिकेटर्स भी, तो की प्लेयर्स डिस्कस करते हैं जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए बहुत ज़रूरी हो सकते हैं। तो ऑफ कोर्स जो इनके कैप्टन अग्निवेश अयाची हैं, जो कि बहुत ज़्यादा विकेट टेकिंग तो नहीं है, बट टीम में ज़रूर आपको रख सकते हैं। थोड़ी बहुत बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बहुत लोअर ऑर्डर में आके, बट बहुत ज़्यादा अच्छी चॉइस नहीं कहूँगा मैं। कृष्णकांत पाठक अगेन ओपनर हैं और जैसा हमने कहा बैटिंग सेक्शन में बहुत ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल है नहीं इस मैच में, तो अगेन एक डिफॉल्ट पिक बन जाते हैं। उसके बाद है समर्थ व्यास, बहुत ही एक्सपीरियंस्ड, सौराष्ट्र के लिए सालों से खेल रहे हैं, तीनों फॉर्मेट खेल रहे हैं और तीनों ही फॉर्मेट में परफॉर्मेंस अच्छी रही है, स्पेशली जो रेड बॉल cricket है वहाँ पर। चार पाँच पे मैक्सिमम बैटिंग करते हुए दिखेंगे। ऑफकोर्स जैसा हमने लास्ट मैच में बात की थी, बैटिंग ऑर्डर शफल होता रहेगा हर मैच में, तो समर्थ व्यास आपको तीन चार पे बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं और अच्छी चॉइस है, टीम में ज़रूर होने चाहिए। उसके बाद है हार्विक देसाई, जो कि इस लीग के टॉप बैट्समैन में आते हैं, इंडियन अंडर नाइनटीन के लिए खेल चुके हैं और पूरी उम्मीद है मुझे टॉप लीग के तीन चार रन स्कोरर में ज़रूर आपको देखेंगे। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, ओपनिंग कर सकते हैं, पूरे अच्छे चांसेस हैं। इसके अलावा विकेट कीपिंग भी करेंगे, तो जैसे हमने कल शेल्डन जैक्सन की बात की थी, हार्विक देसाई भी एक बहुत अच्छी कैप्टनसी चॉइस है। उसके बाद है कुशांक पटेल, जो कि सौराष्ट्र के लिए खेलते हैं और एक अच्छे मीडियम पेसर हैं, बहुत ही अच्छी चॉइस होंगे विद द न्यू बॉल भी, डेथ में भी, तो कुशांक पटेल ज़रूर आपकी टीम में होने चाहिए, अच्छी चॉइस है। इसके अलावा है वनडे वनडे जीव रजानी, जो कि ऑफ स्पिनर है, बहुत ज़्यादा विकेट्स तो नहीं मिलते हैं बट इकोनॉमिकल रहते हैं और रीसेंट परफॉर्मेंस अच्छी रही है, रीसेंट फॉर्म अच्छी है, तो ज़रूर इनको टीम में रख सकते हैं। और उसके बाद है देवदांड, जो कि लिस्टेड है बैटिंग सेक्शन में, तो अगर आपको किसी बैट्समैन के साथ नहीं जाना है, आपको लगता है जैसे कल लो स्कोरिंग मैच था और इनफैक्ट हमारी अगर आपने टीम देखी हो तो उसमें भी हम बॉलर्स को ज़्यादा बैक कर रहे थे क्योंकि एक लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो अगर आपको आज भी ऐसा ही लगता है तो आप एक बैट्समैन को ड्रॉप करके देवदांड को ले सकते हो, लेफ्ट आर्म स्पिन डालते हैं। लास्ट सीजन बहुत ज़्यादा ओवर्स नहीं किए थे, अपना कोटा कंप्लीट नहीं कर रहे थे, किसी मैच में दो ओवर्स किए थे, बहुत शायद एक ही मैच था इसमें चार ओवर्स किए थे, बट फिर भी एक अच्छे ऑप्शन है। तो देवदान बैटिंग सेक्शन में अगर आप कंसिडर करना चाहें कर सकते हैं। तो टीम डिस्कस करते हैं जो प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और क्रेडिट्स के अकॉर्डिंग किसको आप ले सकते हैं अपनी टीम में। तो हार्विक देसाई, जैसा हमने बात की, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक है, आपकी टीम में ज़रूर होने चाहिए। स्नेल पटेल अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं तो टीम में ज़रूर रख सकते हैं, अदरवाइज आप एक बॉलर के साथ जा सकते हैं एक्स्ट्रा। किशन परमार, समर्थ व्यास और पाठक तीनों मेरी टीम में होंगे।
ईजिली आप ले भी सकते हैं, क्रेडिट से कोई इशू नहीं है। और जैसा हमने बात की, अगर आपको बैट्समैन के साथ नहीं जाना है तो देवदान यहाँ पे ऑप्शन है, उनके साथ जा सकते हैं आप। अर्पित वसावड़ा, पार्थ चौहान दोनों मेरी टीम में होंगे। और इसके बाद यहाँ पर हैं कुशांक पटेल और धर्मेंद्र सिंह जडेजा, ये दोनों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। अयाची अगर आप चाहें तो आप इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, स्मॉल लीग्स खेल रहे हैं, नहीं रिस्क लेना है तो ले लो। अब फाइनल प्लेयर के लिए आपके पास ऑप्शंस काफ़ी सारे हैं जो कि डिपेंड करेगा टॉस और ऑफकोर्स क्या ओवरऑल कॉम्बिनेशन रहता है टीम्स का। तो फाइनल प्लेयर के लिए जो आपके पास ऑप्शन है वो है सुनील यादव, जो कि हमने बात की लेग स्पिनर हैं, अच्छी चॉइस है। इसके अलावा आपके पास में है Kuldeep Sharma, left arm pacer, Pranav Nanda जो कि एक अच्छी चॉइस है, अंडररेटेड है, सिलेक्शन सिर्फ दो परसेंट है। और इसके अलावा हैं आपके पास जीव रजानी। तो इन ऑप्शंस में से हम कंसिडर करेंगे डिपेंडिंग ऑन टॉस और ओवरऑल कॉम्बिनेशन। फिलहाल के लिए ये कॉम्बिनेशन मेरा होगा। इसमें ऑलमोस्ट आठ से नौ प्लेयर्स कंफर्म्ड है कि टीम में मेरे रहने वाले हैं, एक या दो प्लेयर हम चेंज करेंगे डिपेंडिंग ऑन टॉस। तो टॉप कैप्टनसी चॉइस की बात करें, हार्विक देसाई बहुत ही अच्छी चॉइस है। जैसा कि आ, मैंने बोला, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि टॉप तीन चार रन गेटर्स के लिस्ट में ज़रूर दिखेंगे, क्वालिटी प्लेयर हैं, चेज कर रहे हैं तो और ज़्यादा अच्छी चॉइस हो जाएंगे, विकेट कीपिंग से वैल्यू देंगे और अच्छे का, काफ़ी अच्छे बैट्समैन है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छी रही है। रिसेंट फॉर्म से मेरा मतलब है इंटर डिस्ट्रिक्ट टूर्नामेंट खेला था इन सब प्लेयर्स ने रिसेंटली, तो उस बेसिस पे अगर आप चाहें रिसेंट फॉर्म चेक कर सकते हैं वहाँ जाके। अर्पित वसावड़ा, वैसे अगर आप सिलेक्शन देखेंगे और कैप्टनसी चॉइस अगर आप देखेंगे कितना परसेंट लोगों के कैप्टन हैं तो डिफॉल्ट कैप्टनसी चॉइस बन जाएंगे, लेकिन इनके साथ जो रिस्क है वो ये है बॉलिंग करेंगे या नहीं। अगर बॉलिंग करते हैं तब तो ऑफकोर्स आपके लिए इनसे बेटर कैप्टनसी को चॉइस कोई भी नहीं है, लेकिन बॉलिंग नहीं करते हैं तो मे बी शायद बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड नहीं करें क्योंकि नीचे बैटिंग कर रहे हैं। इसके बाद धर्मेंद्र जडेजा चार ओवर्स पक्का करने वाले हैं और कुछ वैल्यू विद द बैट भी दे सकते हैं, तो धर्मेंद्र जडेजा भी एक अच्छे क्वालिटी ऑप्शन है कैप्टनसी की। और उसके बाद दो और अच्छे ऑप्शन है आपके पास जो कि है पार्थ चौहान, ऑलराउंड वैल्यू है, लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा cricket रिसेंटली नहीं खेला है Parth Chauhan, but still allround value है तो अच्छी चॉइस है। इसके बाद है समर्थ व्यास, जो कि हो सकता है चार नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए दिखे, लेकिन क्योंकि क्वालिटी बैट्समैन है वहां पे भी आपको वैल्यू ऐड कर सकते हैं। अच्छी कैप्टनसी चॉइस है अगर आप कंसिडर करना चाहें। सीक्वेंस मेरा अगर होगा प्रायोरिटी तो यही होगा, Arpit Vasavada depending on overall combination कि क्या उनके बॉलिंग करने के चांसेस हैं या नहीं, इसके अकॉर्डिंग आप उनको पिक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं प्रीव्यू आपकी ज़रूर मदद करेगा कल की तरह। और अगर आपको कल का प्रीव्यू, आज का प्रीव्यू अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर ऐसे प्रीव्यूज और भी चाहिए तो कल फिर मिलेंगे जल्दी, और आगे भी चाहिए तो बताते जाओ कमेंट्स में। मिलते हैं नेक्स्ट प्रीव्यू में।